हेलो एवरिवोन विलकम बैक टो माई चैनल तो आज हम बात करने वाले एक कोजी केर प्रोडक्ट के बारे में और यह एक रीवेस्टेड वीडियो है दोस्तों आप मैंसे किसे इसकी रिवेस्ट के दी तो प्रोड़क्ट जो है वो कोजी केर इसके इसके इसकी आउटर सबसे पहले हम बात करने कि आपको मिलेगा कितने का तो इसका जो प्राइज है वो है 350 और इसमें डिसकाउंट मिलता है ठीक है मलब 300 के आराउंड यह आपको मिल जाएगा MRP का 350 है लेकिन इस पर डिसकाउंट चलता है प्राइज इसके कम होते हैं एमजॉन से मैंने से लिया है तो आप उसे बाय कर सकते हैं उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोबाइट कर दोंगी आप चेक कर लीजेगा तो यह face wash claim करता है कि आपके skin को monsterize करेगा anti-aging में भी काम करेगा साथ में जो है यह आपके skin में hyperpigmentation के problem होती है उसको भी यह decrease करेगा ठीक है तो यह इसका claim है और इसके अलावा जो है यह इसमें जो composition है ठीक है main composition जैसे इसका नाम कोजिक केर तो इसका main composition जो है वो कोजिक acid है साथ में अर्बुटीन भी है और vitamin E भी है तो यह इसके main composition है अब बात आती है कि आपको इसे try कैसे करना है आपको इसे एक दिन में दो से तीन बार इसको try करना है ठीक है try करने का थोड़ाँ सा तरीका जो है वो अलग है आपको क्या करना है इसमें थोड़ी quantity ज्यादा लगती है क्योंकि forming face wash है ठीक है आपको जैसे कि अगर वैसे normal वैसे liquid face wash होता तो आपको सिफ एक pump की जरूरत होती लेकिन आपको इसमें और जैसे कि आप 3-4 पंप आपने लिया और उसके बाद बस इस तरह से मसाज करना जैसे मलब face wash समझ के आपको नहीं चाहे करना जैसे हम लोग क्या करते है normally face wash करते हो और एकदम से लगा के अगदम से धुल लेते है तो इस तरह से नहीं करना आपको बिल्कुल भी इस तरह स करना है आपको क्या करना time देना है जैसे आप clean up या फिर facial करते हो बस इस तरह से आपको मसाज करना ठीक है circular motion में पूरे face पी इस तरह से मसाज करते जाना उसके बाद clean कर लेना है तो आपको result is के अच्छे मिलेंगे deep clean का का काम करता है ऐसा नहीं लगेगा कि इसने जो है वह नहीं निकला है इससे ठीक है या फिर ऐसा लगी नहीं रहा है कि इसने कुछ deep clean का काम किया है ना चिकनाई महसूस नहीं होगी आपको जैसे कि कई face wash होते है आप try करते हो उसके बाद थोड़ा सा ऐसे oily oily सा लगता है चिकनाई जैसे लगती है face पे और ऐसा नहीं लगता है कि यह deep clean का का काम किया है तो इसमें कोई भी सक नहीं है ठीक है आपके skin को यह bright भी करता है light करेगा आपके skin को मैंने खुद पर इसके result देखें कि lightning का यह काम करता है बस problem कहना है कि यह ज़्यादा नहीं चल पाएगा region क्या है नहीं चल पाएगा क्योंकि आपको इसके 3-4 pump लेन मुझे नहीं लगता कि आपको इसे चाय करना चाहिए ठीक होर कोजे केर वालों से मुझे यहीं कहना है कि formula इसका अच्छा है बस इसे जो forming face wash जोई ना बस इसे convert करके liquid face wash में आप convert कर दो तो मुझे लगता इसकी rating भी अच्छी जाएगी और इसके result भी मिलेंगे तो result में मुझे यह अच्छा लगा ऐसा नहीं है कि जैसे claim करना skin lightning का तो इसके result नहीं दिखेंगे जो skin पर दिखेंगे बस यह कि अपने आपको time देना है अगर आप सोच रहें कि आपने इस तरह से दो तीन pump लिए और बस यू यू करके बस wash कर लिया तो ऐस result आपको नहीं म आप।